रोजिनेंटी क्रू जो कि गनीमेड के ऊपर पहुँच चुका था, वो अभी भी सोमनाबुलिस्ट के पायलट यानी कि मेलिसा के हस्बैंड के मारे जाने से बहुत ज़्यादा परेशान था। प्रेक्स भी इस हादसे से अभी तक उबर नहीं पाया था। holden, naomi, एमोस और प्रेक्स गनीमेड पे मारे गए लोगों की लिस्ट देखते हैं और उन्हें पता चलता है कि उस लिस्ट में मेई और डॉक्टर लॉरेंस स्ट्रिकलैंड का नाम नहीं था, यानी कि डॉक्टर स्ट्रिकलैंड और मेई अभी भी ज़िंदा थे। उन लोगों को ये भी पता चलता है कि डॉक्टर स्ट्रिकलैंड हादसे के समय Ganymede paediatric care clinic seven के अंदर मौजूद था और उस वक्त मेई उसके साथ ही थी। holden अपने साथियों के साथ क्लिनिक सेवन में काम करने वाले लोगों को ढूँढने लग जाता है। प्रेक्स holden और उसके साथियों को उस एग्रीकल्चर डोम में ले जाता है जहां पर वो काम किया करता था। इधर earth के ऊपर यूएन लीडर्स और एमसीआरए टीम का अभी भी नेगोशिएशन चल रहा था और उन दोनों के बीच टेंशन क्रिएट हो रही थी। एवासराला मीटिंग की ओर जाते जाते ऑगस्टो और एरिन राइट से बात करती है। एवासराला ये मानने के लिए तैयार नहीं थी कि ड्रैपर किसी हेलुसिनेशन के तहत बात कर रही थी। उसे पूरा विश्वास था कि ड्रैपर जिस आदमी के बारे में बात कर रही थी वो बिल्कुल सही था कि उसने एक ऐसे आदमी को गनीमेड के ऊपर देखा था जिसने कि वैक्यूम सूट नहीं पहना हुआ था। एवासराला एरिन राइट और अगस्टो से mars के बारे में ये भी बात करती है कि mars शायद उनका ध्यान भटकाना चाहता है और वो एक बहुत बड़ी युद्ध की तैयारी में लगा हुआ है। वो सभी लोग चलते चलते मीटिंग पॉइंट तक पहुँच जाते हैं, जहां पर mars का मिलिट्री मैन सदावीर और बाकी लोग मौजूद थे। एवासराला और एरिन राइट सदावीर को सजेस्ट करते हैं कि वो लोग बॉबी ड्रैपर की मेंटल स्टेट को देखते हुए उसे बेस्ट मेडिकल फैसिलिटीज देने के लिए तैयार हैं। लेकिन सदावीर एवासराला और एरिन राइट को क्लियर करता है कि ड्रैपर का एक बहुत पुराना फैमिली फ्रेंड मर्टन्स, जो कि एक मार्शियन ऑफिसर भी है, वो ड्रैपर का पूरी तरह से ध्यान रख रहा था। सदावीर इसके बाद एवासराला को ये बताता है कि उन लोगों को यूएन शिप अभी भी गनीमेड के चारों ओर दिखाई दे रही थी, यानी कि मार्शियंस को अभी भी ऐसा लगता था कि earth mars के साथ युद्ध करना चाहता था। इधर मार्शियन एम्बेसी के अंदर कैप्टन मर्टन्स ड्रैपर से मिलने के लिए जाता है। कैप्टन मर्टन्स ड्रैपर को तैयार रहने के लिए कहता है और उसे बताता है कि अब उसका mars पर जाने का वक्त आ चुका है। बॉबी ड्रैपर कैप्टन मर्टन्स से कहती है कि क्या वो mars पर जाने से पहले ओशन को एक बार देख सकती है, लेकिन मर्टन्स बॉबी ड्रैपर को ओशन देखने से साफ मना कर देता है। मर्टन्स के जाने के बाद ड्रैपर अपने रूम को देखती है और वो तुरंत ही अपने रूम की विंडो को ओपन करने लग जाती है। इधर यूएन टेक्नीशियन ड्रैपर के आर्मर सूट को चेक करते हैं और वो एरिन राइट को उस सूट के बारे में इन्फॉर्म करते हैं कि उन लोगों को ड्रैपर के आर्मर सूट के ऊपर बहुत बड़ी इंजरी के निशान मिले हैं। यूएन टेक्नीशियन एरिन राइट को इन्फॉर्म करते हैं कि ऐसा लगता है कि उस सूट के ऊपर बहुत ज़्यादा फोर्स पड़ा है, जिसके कारण उसके सूट को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा है। एरन राइट यूएन टेक्नीशियन को इंस्ट्रक्शन देता है कि वो लोग आर्मर के ऊपर मौजूद हर मॉलिक्यूल को चेक करें और उसे बताएँ कि क्या उसके आर्मर के ऊपर कोई बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल मौजूद है। ड्रेपर की गवाही के कारण और गनीमेट पर हुए हमलों के सबूतों को देखते हुए एरन राइट बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। इधर गनीमेट के ऊपर holden और naomi दोनों ही रिलीफ वर्कर्स से डॉक्टर स्ट्रिकलैंड के बारे में बात करते हैं। वो लोग रिलीफ वर्कर से प्रोटोमोलिक्यूल्स के मौजूद होने के साइंस के बारे में भी पूछताछ करते हैं। रिलीफ वर्कर्स holden और naomi की बात को ध्यान से सुनते हैं और उन लोगों को बताते हैं कि वो लोग प्रोटोमोलिक्यूल थ्योरी के बारे में वहाँ पर ज़्यादा बात ना करें, क्योंकि गनीमेड अभी भी हमले से उबर नहीं पाया था और लोग प्रोटोमोलिक्यूल्स के बारे में सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो सकते थे। naomi और holden आपस में डिस्कस करते हैं। उन लोगों को महसूस होता है कि गनीमेड पे जो हमला हुआ था, वो इरोस पर हुए हमले से बिल्कुल अलग था। holden को भी ऐसा लगता है कि इरोस पर जो कुछ भी हुआ था, उसका कोई भी अंश अभी तक गनीमेड के ऊपर दिखाई नहीं दे रहा था। इधर एमोज और ब्रैक्स दोनों ही गनीमेड की प्लांट लाइफ को चेक करते हैं। वहाँ की प्लांट लाइफ पूरी तरह से डैमेज हो चुकी थी। ब्रैक्स की मुलाकात वहाँ पर उसके एक पुराने दोस्त बासिया मर्टन से होती है। बासिया मर्टन ब्रैक्स को देते ही उससे लड़ाई करने लग जाता है और उसे गनीमेड को छोड़कर जाने के लिए बहुत बुरा भला कहने लग जाता है। बासिया का बेटा कटोआ भी उस वक्त गायब था। बासिया ब्रैक्स से मेई के गायब होने के बारे में सुनता है और वो ब्रैक्स को अपने बेटे कटोआ के गायब होने के बारे में इन्फॉर्म करता है। बासिया ब्रैक्स को बताता है कि उसे रोमा को कांटेक्ट करना चाहिए। बासिया ब्रैक्स को कहता है कि शायद रोमा उन दोनों के बच्चों के बारे में बहुत कुछ जानता है। बासिया ब्रैक्स को ये भी बताता है कि उसने रोमा से कटोआ के बारे में जानने की कोशिश की थी, लेकिन बासिया हर इंफॉर्मेशन के बदले उससे चिकन माँगता था, जो कि बासिया नहीं दे पाया था। ब्रैक्स बासिया को प्रॉमिस करता है कि वो मेई और कटोआ दोनों को ही खोजने की पूरी कोशिश करेगा। इधर earth के ऊपर एरन राइट बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है और वो एवासराला से मिलने के लिए जाता है। एरन राइट एवासराला को बताता है कि अब उसे पूरी तरह से विश्वास हो चुका है कि गनीमेड के ऊपर वेपन को टेस्ट किया गया था और वो टेस्ट जूल्स पियरे मायो ने ही किया था। एवासराला के पूछने पर एरन राइट उसे क्लियर करता है कि वो ये सब बहुत अच्छे से जानता है क्योंकि वो जूल्स पियरे मायो के साथ काम कर चुका है। एरन राइट एवासराला को बताता है कि वो earth को सेफ़ रखने के लिए कुछ भी कर सकता है। एवासराला एरन राइट के मुँह से ये सब सुनकर उसे बहुत कुछ सुना देती है। एरन राइट एवासराला को जूल्स पियरे मायो और बायोमोलिक्यूल्स के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन उसके पास थी वो उसे सौंप देता है। एरन राइट एवासराला को बताता है कि गनीमेड तो शुरुआत थी, अभी आगे बहुत कुछ हो सकता था। इधर गनीमेड के ऊपर प्रेक्स holden और उसके साथियों को इन्फॉर्म करता है कि कटोआ और मेई दोनों को ही सेम जेनेटिक डिसऑर्डर वाली बीमारी थी, जिसका इलाज डॉक्टर स्ट्रिकलैंड कर रहे थे और उन दोनों की मुलाकात डॉक्टर स्ट्रिकलैंड के क्लिनिक में हुई थी। प्रेक्स उन लोगों को बताता है कि कटोआ और मेई दोनों बेस्ट फ्रेंड थे।
इधर earth के ऊपर ड्रैपर फाइनली अपनी विंडो को खोल लेती है और वो विंडो से उतरकर नीचे आ जाती है। उसे earth का एनवायरनमेंट एकदम अलग लगता है। इधर गनीमेड के ऊपर holden अपने साथियों के साथ रोमा को ढूंढते हुए उसके पास पहुँच जाता है। रोमा के पास बहुत सारी सप्लाईज मौजूद थी और वो अपने बार्टर सिस्टम यानी चिकन के बदले लोगों को सप्लाईज दिया करता था। holden रोमा से कटोआ और मेई को ढूँढने के लिए मदद माँगता है। रोमा बिना चिकन लिए उन लोगों की मदद करने से मना कर देता है। एमोस को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो रोमा को मारना शुरू कर देता है। naomi और प्रैक्स एमोस को रोमा को मारने से रोकते हैं। एमोस बहुत ज़्यादा गुस्से में आकर अपनी गन निकाल लेता है और वो रोमा को धमकाने लग जाता है कि या तो वो बच्चों के बारे में उन्हें कोई जानकारी दे, नहीं तो एमोस उसे जान से मार देगा। इधर earth के ऊपर कोटियार एवासराला को आकर इन्फॉर्म करता है कि ड्रैपर मार्शियन एम्बेसी से बाहर निकल चुकी है। एवासराला कोटियार की बात को सुनकर खुश हो जाती है, क्योंकि वो ड्रैपर से अकेले में मिलना चाहती थी। एवासराला कोटियार को मार्शियंस को रोकने के इंस्ट्रक्शन देती है। इधर ड्रैपर न्यूयॉर्क में अकेली ही आगे की ओर बढ़ती जा रही थी। ड्रैपर को ओशन देखना था और वो अंदाजे से ओशन की ओर बढ़ती जा रही थी। एक अनजान आदमी आकर ड्रैपर से बोन डेंसिटी की पिल माँगता है और बदले में वो उसे ओशन दिखाने के लिए कहता है। ड्रैपर के पूछने पर वो आदमी निको उसे बताता है कि वो बोन डेंसिटी की पिल्स लेकर अपने लोगों की मदद कर सकता था। ड्रैपर उसे बोन डेंसिटी की पिल्स दे देती है। बदले में निको उसे ओशन का रास्ता बता देता है। निको ड्रैपर को earth के ऊपर चलने का तरीका भी बताता है। गनीमेड के ऊपर एमोस के धमकाने से रोमा बहुत ज़्यादा डर जाता है और वो अपने डाटाबेस के ऊपर मेई को सर्च करने लग जाता है। naomi holden को कहती है कि अब वो रोजिनेंटे क्रू के वॉयलेंस से बहुत ज़्यादा घबरा चुकी है। naomi इधर एमोस के बारे में बात कर रही थी। प्रेक्स वहाँ मौजूद प्लांट लाइफ को चेक करने लग जाता है। वहाँ की प्लांट लाइफ भी कम पानी के कारण मर रही थी। प्रेक्स एमोस को बताता है कि प्लांट के जाने के बाद वहाँ का इकोसिस्टम पूरी तरह से बर्बाद हो सकता था। एमोस भी जानता था कि गनीमेड एक फ़ार्मिंग स्टेशन था जो कि mars और earth को फ़ूड सप्लाई किया करता था। गनीमेड के डिस्ट्रॉय होने के बाद फ़ूड सप्लाईज के कम होने के चांसेस बढ़ सकते थे। प्रेक्स को ऐसा महसूस हो रहा था कि गनीमेड प्लांट लाइफ के खत्म होने के बाद बहुत कुछ बर्बाद हो चुका था। इधर एलेक्स, जो कि रोजिनेंटे के ऊपर गनीमेड के एक मून के पीछे छिपा हुआ था, वो अकेले ही गाना गाते हुए और बियर पीते हुए एंजॉय कर रहा था। तभी उसे एमसीआरएन शिप का एक अनाउंसमेंट सुनाई देता है। एमसीआरएन शिप अनाउंस कर रहा था कि अब वो लोग गनीमेड और उसके सराउंडिंग्स को नो फ्लाई जोन के रूप में कन्वर्ट कर रहे थे। इधर रोमा को स्ट्रिकलैंड और मेई का vedio दिखाई दे जाता है, जिसमें वो लोग गनीमेड स्टेशन के पुराने रास्तों की ओर वॉक करते हुए जा रहे थे। रोमा holden और उसके साथियों को बताता है कि गनीमेड के उस पुराने स्टेशन में कोई भी कैमरास मौजूद नहीं थे, जिससे कि वो उसके आगे की ओर नहीं देख पा रहा था।
इधर earth के ऊपर ड्रैपर ओशन तक पहुँच जाती है और वो पानी के किनारे बैठ जाती है। तभी एवासराला और कोटियार वहाँ पर पहुँच जाते हैं। एवासराला ड्रैपर से बात करती है। वो उसे प्रोटोमोलिक्यूल क्रिएचर की एक फ़ोटो अपने टैबलेट के ऊपर दिखाती है। ये वही फ़ोटो थी जो कि एरिन राइट ने एवासराला को दी थी। एवासराला बॉबी ड्रैपर से पूछती है कि क्या उसने उसी आदमी को बिना वैक्यूम सूट के गनीमेड के ऊपर देखा था। एवासराला ड्रैपर को इन्फॉर्म करती है कि वो क्रिएचर जिसे कि ड्रैपर ने गनीमेड के ऊपर देखा था, वो मार्शियंस का नया वेपन था और मार्शियंस अपने उस वेपन की टेस्टिंग गनीमेड स्टेशन के ऊपर कर रहा था। ड्रैपर को एवासराला की इन बातों के ऊपर विश्वास नहीं होता। एवासराला बॉबी ड्रैपर को क्लियर करती है कि वो लोग अब नए दुश्मन नहीं बनाना चाहते। तभी कोटियार को मार्शियन ऑफिसर ड्रैपर की ओर आते हुए दिखाई दे जाते हैं और वो एवासराला को ड्रैपर से दूर लेकर चला जाता है।